देखो बच्चों क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में क्या कहता है, the angle of elevation of a ladder leaning against a wall, यानी कि एक लैडर है जो दीवार के सहारे लगी हुई है। जैसे हम ऐसा डायग्राम बना देते हैं, जब भी लैडर का क्वेश्चन आएगा आपको यही डायग्राम हमेशा बनाना है। काइट का आएगा, लैडर का आएगा, है ना। ये क्या होती है, लैडर होती है जो दीवार के सहारे लगी हुई है। ये क्या है बच्चों, वॉल है वर्टिकल। कितने डिग्री के एंगल पे लगी हुई है लैडर, 60 डिग्री के एंगल पे। और and the foot of the ladder is 9.5 metre away from the wall. देखो ये फुट जो है ना वॉल का है और ये लैडर का है, इन दोनों के बीच की डिस्टेंस कितनी है, 9.5 metre. Find the length of the ladder. आपको ये बताना है कि ये लैडर कितनी लेंथ की है। तो इस लैडर की लेंथ को आप क्या मान लो, एच मान लो। आप एक बात बताओ, इस ट्रायंगल के अंदर मैं ए बी सी ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ, in triangle A B C आपको देखो एक बेस दे रखा है और एक हाइपोटेनस निकालना है। तो बेस डिवाइड बाय हाइपोटेनस क्या होता है, कोस थीटा, यानी कि कोस 60, और कोस 60 कितना होता है बच्चों, one by two. Cross multiply करोगे तो एच कितना आ गया, 19 आ गया, यानी कि लैडर की जो लेंथ है वो कितनी है बच्चों, 90 डिग्री, 90 मीटर है। अब मैं कहता हूँ इसका डायरेक्ट मेथड देखो, आपको ये सब कुछ ट्रायंगल वाला मेथड लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपको थर्टी सिक्सटी नाइन्टी का रूल आता है, फोर्टी फाइव फोर्टी फाइव और नाइन्टी का रूल आता है तो। अब आप, मैं डायग्राम दोबारा आपको बना के दिखा देता हूँ। ये लैडर थी, इसकी हाइट को हमने अभी कुछ नहीं माना, ये वॉल है और ये डिस्टेंस कितनी है 9.5 और ये एंगल कितना है 60। आप एक बात बताओ, अगर ये एंगल 60 है तो ये 30 हो गया ना, 30 के सामने कितनी लेंथ है बताओ, 30 के सामने आप ऐसे लिखा करो मिस्टेक नहीं होगी। 30 के सामने अगर 9.5 मीटर की लेंथ है तो बोलो 60 के सामने कितनी, या 90 के सामने निकालनी है ना अपने को, तो ये 90 है, 90 के सामने कितनी होगी, 30 के सामने अगर ये है तो 90 के सामने डबल होती है ना, और 9.5 का डबल कितना होता है 19.5, 19 सॉरी। जैसे ही आप डायग्राम बनाओगे ना आपका आंसर आ जाएगा, कुछ भी आपको ट्रायंगल वाला रूल लगाने की जरूरत नहीं है। अब इस क्वेश्चन में देखो, a vertical tower stands on a horizontal plane and it is surmounted by a vertical flag staff. मतलब कि ऐसा है, जमीन पे एक तो टावर खड़ा हुआ है, ये तो है बच्चों टावर, और इस टावर के ऊपर, इस टावर के ऊपर एक फ्लैग स्टाफ लगा हुआ है। फ्लैग स्टाफ क्या होता है, एक झंडा होता है, समझ लो आप, ठीक है, फ्लैग होता है। ये क्या है बच्चों, एक फ्लैग स्टाफ है, ऐसे ये झंडा लगा हुआ है ऊपर, ये ऐसे है डायग्राम, ठीक है, ये झंडा लगा हुआ है। अब क्या बोलता है, at a point on the plane 70 metre away from the foot of the tower, यानी कि ये टावर का फुट है, इससे 70 मीटर दूर एक ग्राउंड पे पॉइंट है, यानी कि ये पॉइंट है मान लो A. The observer, an observer notices that the angle of elevation of the top and bottom of the flag staff, यानी कि फ्लैग स्टाफ ये है पूरा, यहाँ से लेके यहाँ तक है ना, इस यहाँ से इसने देखा फ्लैग स्टाफ के एक तो बॉटम पे और एक फ्लैग स्टाफ के ही टॉप पे। ये दोनों एंगल कितने हैं बच्चों, 60 और 45 डिग्री के है। तो सिंपल सी बात है, ये छोटा है ये 45 का होगा और ये बड़ा है ये कितने का होगा, <clears throat> 60 का होगा। Find the height of the flag staff and that of the tower. Tower की भी हाइट आपको निकालनी है, फ्लैग स्टाफ की हाइट भी आपको निकालनी है। ध्यान से सुनना मेरी बात। ये छोटी वाली ट्रायंगल ले रहा हूँ मैं, ए बी और सी, ए बी और सी। इस छोटी वाले ट्रायंगल में ये एंगल कितना है बोलो, 45 का है ना। ये एंगल बच्चों कितना है, 45 का। मैं इसको शेडेड कर रहा हूँ, देखना कितनी आसानी से आप आंसर निकाल दोगे। अगर ये एंगल 45 डिग्री का है इस ट्रायंगल में, in triangle A B C, मैं रूल लगा रहा हूँ 45, 45 और 90 वाला। अगर ये 45 है तो ये भी 45 होगा, है ना। तो इसके इस 45 के सामने 70 है तो इस 45 के सामने भी कितनी होगी बच्चों, 70 होगी ना। तो ये टावर की हाइट तो आ गई कितनी, 70। इसके लिए तो कुछ करना ही नहीं पड़ा अपने को। अगर पेपर में सिर्फ ही टावर की हाइट पूछे तो ये तो बच्चों कितनी आ गई, 70 आ गई। अब देखना ध्यान से, ये फ्लैग स्टाफ की हाइट है कितनी, एच, इसको कैपिटल एच, इसको एच तो मत नाम दो क्योंकि एच तो हम यूज कर चुके। इसको आप क्या नाम दे दो, एक्स नाम दे दो, ठीक है, एक्स नाम दे दो। अब इस पॉइंट को डी नाम दे दो। In triangle D B A, बड़ी ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ मैं, बड़ी ट्रायंगल में ये पूरा एंगल कितना है बोलो, 60। अगर ये पूरा 60 है तो ये कितना हो गया, 30 हो गया क्या, ये कितना होगा बच्चों, 30 राइट ट्रायंगल में। 30 के सामने देखो, 30 के सामने कितनी है, 30 डिग्री के सामने देखो 70 है ना, 70 मीटर है। तो बोलो 60 के सामने कितना होगा, 60 के सामने 70 रूट थ्री होगा, ये तो आप जानते ही हो 70 रूट थ्री। अब मेरे को 60 के सामने यानी कि ये पूरी हाइट होगी, मतलब कहने का ये है कि 70 प्लस एक्स मिला के 70 रूट थ्री है, है ना, क्योंकि 60 के सामने इस पूरी बड़ी ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ मैं, तो ये पूरी होगी ना, 70 ये और एक्स ये, 70 प्लस एक्स की वैल्यू 70 रूट थ्री है, तो एक्स कितना आएगा, 70 रूट थ्री में से 70 माइनस कर दो, 70 into root three minus one. Calculation आप आसानी से कर सकते हो, 70 into zero point seven three, zero point seven three को ऐसे लिख लो, और ये कितना हो जाएगा आपका, 70 इंटू सेवेंटी थ्री कर रहे हैं हम, ठीक है। तो ये कितना आएगा आपका, जीरो और थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, और ये आ गया आपका फिफ्टी वन पॉइंट वन आ गया है ना, फिफ्टी वन पॉइंट वन लगभग बच्चों इतना आएगा। तो हाइट ऑफ दी, पहले ये ध्यान रखना, पहले फ्लैग स्टाफ है फिर टावर है, पहले फ्लैग स्टाफ यानी फिफ्टी वन पॉइंट वन और फिर फ्लैग स्टाफ। फ्लैग स्टाफ बच्चों कितना है देखो 70 आया था ना, इन दो में ही है, तो fifty one, one point something करके इसके करीब कौन है, यही है। अब ये क्वेश्चन देखो सेम है, ऐसा ही क्वेश्चन, एक फ्लैग स्टाफ है हॉरिजॉन्टल प्लेन पे टावर खड़ा हुआ है और इसके ऊपर एक वर्टिकल फ्लैग स्टाफ लगा हुआ है, ये फ्लैग स्टाफ है of height 5 metre at a point on the plane, at a point on the plane then angle of elevation of the bottom and top, इसकी डिस्टेंस दे रखी होगी ना, फ्लैग स्टाफ की हाइट दे रखी है आपके बराबर, ठीक है। ये टावर है और ये ऊपर मान लो इसके क्या है बच्चों, फ्लैग स्टाफ है।
डायग्राम बना लो सेम उसी तरीके का, फिर देखते हैं इसमें क्या क्या पूछा गया है। ये फ्लैग स्टाफ की हाइट अब की बार कितनी है बच्चों, फाइव है, और एंगल कितने कितने डिग्री अब की बार थर्टी और सिक्सटी है, ये थर्टी है और ये पूरा बड़ा एंगल कितना है, सिक्सटी है। और find the height of the tower, अपने को टावर की हाइट निकालनी है, ये वाली। एक मिनट, तो देखो अपने को ये टावर की हाइट निकालनी है, तो बोलो कैसे निकाल सकते हैं। ए वर्टिकल टावर, अच्छा ये डिस्टेंस अपने को आपकी बार दे नहीं रखी है, मान लो कितने है ये एक्स है, मैं हेल्प के लिए मान लेता हूँ। तो इस ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ मैं, A B C, in triangle A B C, इसमें H by X tangent thirty होता है, टेंजेंट थर्टी मतलब वन बाई रूट थ्री, तो यहाँ से आपका एक्स कितना आ गया बच्चों, एच रूट थ्री आ गया, एक्स कितना आ गया, एच रूट थ्री। अब मैं इस बड़ी ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ, in triangle D B C, ये पूरी कितनी है बताओ length, perpendicular H plus five divide by X equal to tan sixty, tan sixty होता है आपका रूट थ्री, क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो H plus five by root three equal to क्या आ गया, एक्स आ गया। अपने को तो एच निकालना है ना, तो फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन से एक्स की वैल्यू को क्या कर दो बच्चों, इक्वेट कर दो। ऊपर एक्स की वैल्यू कितनी है, एच रूट थ्री, और नीचे कितना है, H plus five by root three. Cross multiply करोगे three H equal to H plus five, तो एच कितना आ जाएगा, I think five by two आ गया ना, यानी कि टू पॉइंट फाइव। तो बेसिक मेथड से करो क्योंकि इसमें कोई और लेंथ दे नहीं रखी है, इसलिए मैंने वो थर्टी सिक्सटी नाइन्टी वाला रूल अप्लाई नहीं किया। ये अपना आसान सा क्वेश्चन था। अब इस क्वेश्चन में देखो, a person observed the angle of elevation of the top of a tower as thirty degree. ये बच्चों टावर है और ये मान लो एक पर्सन है यहाँ पे, और इसने टावर के टॉप पे देखा, एंगल कितना बना, थर्टी डिग्री। फिर देखो ये क्या बोलता है, he walked fifty metre towards the foot of the tower. ये यहाँ खड़ा है और ये टावर का फुट है, ये इधर फिफ्टी मीटर चला, ये पर्सन बच्चों यहाँ से फिफ्टी मीटर चला और एंगल कितना हो गया अब सिक्सटी डिग्री। आपको पता है जैसे जैसे आप टावर की तरफ आओगे एंगल बड़ा होता जाता है ना, ये कितना हो गया sixty. Find the height of the tower. तो बच्चों टावर की क्या निकालनी है आपको, हाइट। तो इसमें एच डी रूल लगा दे, ये डिस्टेंस आपको फिफ्टी दे रखी है ना डी, तो by H D rule, H D rule में मैंने बताया था डी निकल के आती है ना, H into cot alpha minus cot beta. ये अल्फा बीटा कौन सा होता है, ये अल्फा होता है और ये क्या होता है बच्चों, बीटा होता है। तो डी कितनी दे रखी है फिफ्टी, एच अपने को निकालनी है cot thirty minus cot sixty. Cot thirty की वैल्यू होती है बच्चों रूट थ्री और कोट सिक्सटी होता है आपका कितना, one by root three. LCM लोगे तो ये आएगा, एच कितनी आएगा फिर बताओ, fifty into root three by two, यानी कि twenty five root three. Calculation आप कर लेना, रूट थ्री की वैल्यू को one point seven three two put कर लो या one point seven three put कर लो और आसानी से आप कैलकुलेशन कर सकते हो, ठीक है। इसका आंसर आ जाएगा कैलकुलेशन करने के बाद आपका फोर्टी थ्री पॉइंट, एक बार मैं कैलकुलेशन करके देख लेता हूँ, twenty five into one point seven three two, ये आपका आएगा लगभग फोर्टी थ्री पॉइंट थ्री आएगा, फोर्टी थ्री पॉइंट थ्री के करीब ये होगा, ठीक है ना। पेपर में ऐसे दूर दूर ऑप्शन आपको गिवन होंगे, पॉइंटों में आपसे ऐसे नहीं है कि पॉइंट वाली कैलकुलेशन डेसिमल वाली पूछना चाहते हैं वो, वो उसका टारगेट कभी नहीं होगा एग्जामिनर का। इस क्वेश्चन में क्या बोलता है आपसे, ए पर्सन ऑब्जर्व्ड, अच्छा ये तो हमारा हो गया ना क्वेश्चन, ये तो हो गया। The shadow of a tower when the angle of elevation of the sun is forty is forty five degree. ये कहता है जब सन का एंगल 45 डिग्री था तो ज़मीन पे इस टावर की शेडो जो हो रही थी ना, is found to be 10 metre longer than when it was 60 degree. देखो ऐसा होता है, ये आप ज़मीन पे खड़े हो, सूर्य की तरफ देख रहे हो, और जब उसका एंगल ऑफ एलिवेशन बच्चों कितना था, एक कितना है देखो दो एंगल है, एक 45 एक 60, एक 45 है और एक कितना है बच्चों 60 है। आप ये मान लो, ऐसे डायग्राम बना लो। फिर ये कहता है जब एंगल 60 डिग्री था ना तब तो टावर की शेडो ये थी, ये रेड वाली डिस्टेंस ये, और जब ये 45 हो गया ना तो डिस्टेंस देखो बढ़ गई ना, कितनी बढ़ गई, 10 मीटर लॉन्गर, यानी कि ये डिस्टेंस 10 मीटर है छोटी, ये ए से लेके बी ये 10 मीटर है। आपको हाइट बतानी है तो इसमें एच डी रूल लगा दे, बाय एच डी रूल बोलो निकल के क्या आता है एच डी रूल से, डी निकल के आता है ना, डी का मतलब 10 इंटू एच, और ये क्या होता है बच्चों, कोट 45 माइनस में कोट 60 होता है। कोट 45 होता है आपका 1, कोट 60 होता है 1 by root three, H into root three minus one by root three. Simplify आप खुद कर लो, ten root three upon root three minus one क्या आ जाएगा बच्चों, एच आ जाएगा। रैशनलाइज करके और आप आसानी से इसका आंसर निकाल सकते हो। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन में देखो, a parachutist is descending vertically and makes angles of elevation of 45 degree and 60 degree at two observing points. ये कहता है एक पैराशूटिस्ट है जो ऊपर से नीचे आ रहा है और एक पर्सन है जो दो ऑब्जर्विंग पॉइंट से देख रहा है, मतलब एक से दूसरा पर्सन देख रहा है, कोई दूसरे से दूसरा देख रहा है, और इन दोनों ऑब्जर्वेशन पॉइंट की डिस्टेंस कितनी है बच्चों आपस में, 100 मीटर है। On the left side of himself, यानी कि पैराशूटिस्ट के जो दोनों पॉइंट है ना वो लेफ्ट साइड में है, मतलब कि एक ही साइड में है। कहने का मतलब होता है ऐसा नहीं है कि पैराशूटिस्ट यहाँ से नीचे आ रहा है, एक पर्सन यहाँ पे है और एक पर्सन यहाँ पे है, ये डायग्राम क्या है बच्चों, गलत है, है ना, एक ही तरफ डायग्राम आपको बनाना है।
फिर कहता है find the maximum height from which he falls, यानी कि वो कितनी हाइट से, ये मान लो यहाँ है, ये ज़मीन पे गिरेगा, तो बच्चों आपको ये टोटल हाइट निकालनी है यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है, ये कितनी हाइट पे गिरेगा। And find the distance of the point where he falls, ऊपर से जब ये नीचे आके गिरेगा ज़मीन पे या उतरेगा, यहाँ पे उतरेगा, इस पॉइंट की डिस्टेंस निकालनी है कहाँ से, from the just observation point, मतलब कि अभी जहाँ पे जो इसके सबसे नज़दीक है, जस्ट ऑब्जर्वेशन का मतलब इस पर्सन जो यहाँ पे आके उतरेगा इसके नज़दीक कौन से वाला ऑब्जर्वेशन पॉइंट है ये, इससे आपको क्या निकालनी है, ये डिस्टेंस भी निकालनी है। मैं डायग्राम आपको दिखा देता हूँ, देखो ये डायग्राम बनाया हुआ है, इसमें ये पैराशूटिस्ट यहाँ पे है, ज़मीन पे आके ये यहाँ पे उतरेगा, एक एंगल 60 है, एक एंगल 45 डिग्री है, ये दोनों डी और सी बच्चों यहाँ पे क्या है, टू ऑब्जर्वेशन पॉइंट्स है, जिनके आपस की डिस्टेंस कितनी दिखा रखी है डायग्राम में, देखो ऑब्जर्वेशन पॉइंट्स 100 मीटर है, तो ये हाइट है मान लो पैराशूटिस्ट की, अपन निकाल लेते हैं, ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। देखो कैसे निकालोगे आप, इस डायग्राम में एच बाई एक्स क्या लगा दो, एच बाई एक्स, या तो आप ऐसा कर लो इस ट्रायंगल के अंदर एच बाई एक्स कितना होता है बोलो, ये एक्स मान ली मैंने हेल्प के लिए, ठीक है, टेंजेंट 60 होता है यानी कि रूट थ्री, तो एक्स यहाँ से कितना आएगा आपका एच रूट थ्री है ना, क्योंकि एक्स को हमने एक हेल्प के लिए मानना है इसलिए इसकी वैल्यू निकाल दिया करो आप, कहीं पे रिप्लेस करना पड़ जाए एक्स की जगह H by root three put कर देंगे। अब in triangle A B D की बात कर रहा हूँ बच्चों, मैं पूरी बड़ी ट्रायंगल की, ठीक है, तो बड़ी ट्रायंगल में एच बाई ये पूरी डिस्टेंस कितनी होगी, हंड्रेड प्लस एक्स होगी ना, equal to ten forty five, ten forty five कितना होता है वन, तो यानी कि यहाँ पे हंड्रेड प्लस एक्स कितना हो गया आपका एच हो गया, एक्स तो कितना है आपका एच बाई रूट थ्री है ना, तो यहाँ से एच निकल जाएगा आपका, एच कॉमन लेके one minus one by root three, यानी H into root three minus one by root three, hundred root three upon root three minus one equal to क्या आ गया बच्चों, एच आ गया। एच का आंसर तो आ गया आपका, और आप इसको सोल्व करोगे तो थोड़ा सा मैं सिंप्लीफाई करके आपको बता देता हूँ। एच कितना आएगा आपका, पुट कर देना आप hundred root three by root three minus one है ना, पहले तो इसको रेशनलाइज कर लेना ऐसे, तो नीचे टू आ जाएगा, टू से हंड्रेड फिफ्टी टाइम्स कटेगा, into root three into root three plus one, root three की वैल्यू पुट कर रहा हूँ मैं वन पॉइंट सेवन थ्री, तो ये कितना हो जाएगा टू पॉइंट सेवन थ्री हो जाएगा। तो बस इसको क्या कर दो आप one seventy three by hundred कर दो और इसको two seventy three by hundred कर दो। कैलकुलेशन आपको थोड़ी सी करनी पड़ेगी, ये आपका सोल्व करके आएगा two thirty six point one आ जाएगा, ठीक है, two thirty six point one. तो हाइट तो आ गई बच्चों two thirty six point one metre. अब आपको है ना ये पैराशूटिस्ट मान लो यहाँ पे आके उतरता है और ये इसके सबसे नज़दीक ऑब्जर्विंग पॉइंट है, तो मतलब ये डिस्टेंस आपको निकालनी है, ठीक है, ये डिस्टेंस आपको निकालनी है। तो बोलो यहाँ से एक्स कितना था आपका, ये रहा देखना, इस इससे एक्स आपका कितना है बच्चों, एच माइनस हंड्रेड है ना, तो मतलब अगर एच आपकी two thirty six point one आई है तो इसमें से हंड्रेड माइनस कर दो तो कितना हो जाएगा, one thirty six point one metre आ जाएगा। आसान क्वेश्चन था, थोड़ी इनमें क्या होती है कैलकुलेशन होती है बस, वो भी डेसिमल वाली। अब ये क्वेश्चन देखो क्या बोलता है इसमें, the angle of elevation of the top of a tower from a point A on the ground is thirty degree. ये तो एच डी रूल से हो ही जाएगा। ये यहाँ पे एक पॉइंट है और ये बच्चों टावर है, इस टावर का इस पॉइंट ए से एंगल कितना है, थर्टी डिग्री है। फिर कहता है after moving twenty metre towards the foot of the tower, आप ट्वेंटी मीटर इधर चले तो एंगल कितना हो गया, सिक्सटी डिग्री हो गया पहले से, एंगल कितना हो गया बच्चों, देखो सिक्सटी डिग्री हो गया। फिर कहता है find the height of the tower and the distance of the tower from point A. ये पॉइंट ए है, ये टावर की हाइट है, दोनों चीज़ें आपको निकालनी है। मैं निकाल के दिखा देता हूँ। By H D rule, H D rule से इस क्वेश्चन में ये जो डिस्टेंस होती है ट्वेंटी, ये क्या होती है, H into cot thirty minus cot sixty होती है। फिर वही कैलकुलेशन, कोट थर्टी होता है बच्चों आपका रूट थ्री, ये होता है one by root three, LCM लोगे आप तो ये कितना आएगा, टू बाई रूट थ्री आएगा। तो twenty root three by two equal to क्या आ गया, एच आ गया, एच आ गया ten root three. Root three की वैल्यू आप वन पॉइंट सेवन थ्री put करोगे या वन पॉइंट सेवन थ्री put कर लो, चलो सेवनटीन पॉइंट थ्री आ गई ना। टावर की हाइट तो बच्चों कितनी आ गई, सेवनटीन पॉइंट थ्री आ गई। अब आपको क्या निकालनी है, ये पूरी डिस्टेंस निकालनी है ना, ये पूरी डिस्टेंस। आप ये बताओ ये आपका कितना था, टेन रूट थ्री था ना, मैं एक बार इसको टेन रूट थ्री लिख रहा हूँ। तो इस ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ मैं, ए तो ले लिया ना हमने, P C, in triangle P C D, आप डायरेक्ट ट्रायंगल का रूल भी लगा सकते हो, और मैं आपको ये बोल रहा हूँ कि आप थर्टी सिक्सटी नाइन्टी वाला रूल भी लगा सकते हो। इसमें देखो ये थर्टी है ना, थर्टी के सामने क्या है टावर, थर्टी के सामने टावर की हाइट कितनी है, टेन रूट थ्री। अगर थर्टी के सामने बच्चों ये है तो ये सिक्सटी हो गया ना, तो सिक्सटी के सामने कितना होगा बोलो, सिक्सटी के सामने इस टेन रूट थ्री का रूट थ्री टाइम्स यानी कि थर्टी, ये पूरी डिस्टेंस थर्टी होगी आपकी, पूरी डिस्टेंस कितनी होगी बच्चों थर्टी, और यही आपको निकालना था। तो देखो आंसर क्या आएगा, find the height of the tower and distance of the tower from point A. Height I seventeen point three और इसकी डिस्टेंस कितनी आई पॉइंट की, टावर की पॉइंट ए से कितनी, थर्टी मीटर। तो बहुत आसानी से आप इस क्वेश्चन को कर सकते हो। अच्छा, एक तो इस क्वेश्चन को तरीका सॉल्व करने का ये है, एक डबल एंगल रूल भी बच्चों लगा सकते हो, क्योंकि देखो ये थर्टी और ये सिक्सटी है, तो मैंने बताया था ना डबल एंगल रूल। मैं इस क्वेश्चन को आपको एक और तरीके से भी बता देता हूँ डबल एंगल रूल से। अगर ये थर्टी है तो ये सिक्सटी है, तो बच्चों ये एंगल भी थर्टी होगा ना, और ये साइड अगर ट्वेंटी है तो ये साइड भी कितनी होगी ट्वेंटी। नाइन्टी के सामने अगर बच्चों ट्वेंटी है तो थर्टी के सामने बोलो कितनी होगी, इसका हाफ, तो सिक्सटी के सामने कितनी हो जाएगी देखो टेन रूट थ्री। तो जो ये कैलकुलेशन आपने यहाँ से करके निकाला था ना टेन रूट थ्री, ये कुछ भी नहीं, डायग्राम में ही लिख के आप आंसर निकाल सकते हो, बट फिर भी मैंने आपको दोनों तरीकों से बता दिया।
इस क्वेश्चन में देखो क्या बोलता है, ये अच्छा क्वेश्चन है। कहता है एक लड़की है 1.6 मीटर टोल है, इसकी हाइट दे रखी है, stands at a distance of 3.2 metre from a lamp post. देखो ये एक है लैंप पोस्ट, ये गर्ल जो है ना इससे 3.2 मीटर की डिस्टेंस पे खड़ी है। ये मान लेते हैं हम 3.2 मीटर, और यहाँ पे ये लड़की खड़ी हुई है जिसकी हाइट कितनी है 1.6 मीटर है, और इस लड़की की शेडो बनती है बच्चों कितनी 4.8 मीटर ऑन द ग्राउंड। तो यहाँ लड़की है तो इसकी शेडो आगे बनेगी, ये कितनी है 4.8 मीटर है। आपको लैंप पोस्ट की हाइट निकालनी है। ये देखो ये डायग्राम मैं कंप्लीट कर देता हूँ। आपको क्या निकालनी है बच्चों, लैंप पोस्ट की हाइट, ये हाइट निकालनी है। अच्छा आपको पता है बाय सिमिलरिटी ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर होती है, कौन कौन सी मैं लिख देता हूँ नाम इसके, ए बी सी डी और ई। जो ये छोटी वाली ट्रायंगल है ग्रीन वाली ट्रायंगल, और ये जो पूरी बड़ी ट्रायंगल है A B E, A B E triangle A B E is similar to triangle D C E, D C E. ये दोनों ट्रायंगल क्या होती है बच्चों सिमिलर, क्योंकि ये एंगल 90 डिग्री के है और एक एंगल क्या है बच्चों इनमें कॉमन है, तो एंगल एंगल सिमिलरिटी से ये दोनों ट्रायंगल क्या हो जाएगी आपकी सिमिलर। और सिमिलर ट्रायंगल में आपको पता है साइड्स, कॉरस्पॉन्डिंग साइड्स का रेशियो क्या होता है, सेम होता है, ये सबको पता है आपको। तो मैं बड़ी ट्रायंगल की साइड ले रहा हूँ बच्चों कितनी एच, बड़ी ट्रायंगल की अगर ये साइड एच है तो छोटी ट्रायंगल की साइड कितनी लेनी पड़ेगी आपको 1.6 लेनी पड़ेगी। फिर बड़ी ट्रायंगल की ये साइड मैं बेस ले रहा हूँ, ठीक है, ये पूरा कितना है बताओ 8 है ना, अगर ये 8 है तो इसके कॉरस्पॉन्डिंग में छोटी ट्रायंगल की साइड कितनी लेनी पड़ेगी फिर 4.8, कॉरस्पॉन्डिंग साइड लेते हैं हम, ठीक है। तो eight by forty eight into ten कर दो इसको, तो टेन बाई सिक्स यानी कि five by three, cross multiply कर दो, एच कितना आ जाएगा five by three into one point six, सोलह पंजे अस्सी यानी एट बाई थ्री आ गया। तो height of the lamp post कितनी आ जाएगी एट बाई थ्री, और यही आपके क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इस क्वेश्चन में क्या बोलता है, the horizontal distance between two trees of different heights is 60 metre, यानी कि दो पेड़ है, आप डायग्राम बना लो, एक ये ट्री है एक ये है, हाइट दोनों की डिफरेंट है ही, इन दोनों के बीच की जो हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है ना बच्चों वो कितनी है 60 मीटर है, ये लिख दो। द एंगल ऑफ डिप्रेशन, मतलब ऊपर से देखा होगा, of the top of the first tree when seen from the top of the second tree is 45, ये इंपॉर्टेंट है। अब ये बताओ ऊंचा कौन सा है पेड़, फर्स्ट वाला के सेकंड वाला? आपको क्या रखा है, when seen from the top of the second tree, second tree के टॉप से आपने देखा है और डिप्रेशन बन रहा है, मतलब सेकंड ट्री ऊपर होगा, बड़ा होगा इससे, है ना। ये है सेकंड ट्री और ये है बच्चों क्या, फर्स्ट ट्री।
और आपको क्वेश्चन में क्या गिवन है कि आपने जब सेकंड ट्री के टॉप से देखा फर्स्ट ट्री के टॉप पे, तो ये वाला जो एंगल ऑफ डिप्रेशन है बनेगा तो ये कितना 45 डिग्री, बट हम दिखाएँगे तो ये वाला ना वर्टिकली अपोजिट एंगल, ये यूज करेंगे, ऑल्टरनेट इंटीरियर एंगल इक्वल होते हैं। तो अब आपको निकालनी क्या है, if the height of the second tree is 80 metre then find the height of the first tree. बच्चों ये हाइट निकालना चाहता हूँ मैं, और ये पूरी 80 है, ये यहाँ से लेके और यहाँ तक बच्चों आपको 80 दे रखी है। तो ये एच है तो बोलो ये भी एच होगी ना, ये एच है तो ये भी एच होगी, तो ऊपर वाली कितनी बच गई 80 माइनस एच बच गई, ऊपर वाली कितनी बच गई बच्चों 80 माइनस एच। अब आप ये बताओ मेरे को, ये 45 दिख रहा है तो ये भी तो कितना है 45 है ना, और ये अगर 60 है तो ये भी कितना है 60 है, ये भी कितना है बच्चों 60, और ये अगर 60 है तो ये भी 60 होगी, क्योंकि आप बताओ ये एंगल अगर 45 है तो ये साइड और ये साइड दोनों इक्वल नहीं होगी क्या, और ये साइड कितनी है 80 माइनस एच है और ये कितनी है 60 है, तो एच की वैल्यू कितनी आ गई 20। देखो दो ही लाइनों के अंदर आ जाएगा आंसर आपका। 30 60 90 को यूज करना आना चाहिए बस आपको। इस क्वेश्चन में a balloon is connected to a meteorological ground station by a cable of length 215 metre, यानी कि एक बैलून बंधा हुआ है, ये बैलून है, ये मान लो बैलून उड़ रहा है, इसकी केबल की लेंथ कितनी है 215 मीटर है, और एंगल कितना बना रही है ये केबल जमीन के साथ 60 degree. Find the height of the balloon from the ground, assume that there is no slack in the cable, मतलब केबल बिल्कुल तनी हुई है, सीधी है, इसमें कहीं स्लैक नहीं है कोई भी। तो ये आपको हाइट ऑफ द बैलून निकालनी है तो निकाल देंगे। 60 के सामने बच्चों कितना है, निकालनी है ना आपको साइड, और आपको दे क्या रखी है 90 के सामने, तो बोलो 90 के सामने, ये तो मैं लिख के दिखा रहा हूँ आपको, एग्जाम में थोड़ा इतना कुछ लिखोगे। 90 के सामने अगर 215 है, पहले 30 के सामने क्या होगी, इसकी हाफ होएगी ना, इसकी हाफ होएगी, तो 60 के सामने कितनी हो जाएगी बोलो 215 बाई टू का रूट थ्री टाइम्स हो जाएगा। तो बस रूट थ्री की वैल्यू पुट कर लो आप, 1.73, 1.73 पुट करोगे तो ये आएगा आपका 185.9 समथिंग आ जाएगा, तो जो किसके करीब है 186 के। आ गया आंसर आपका। और नहीं तो आप क्या कर लो, इस डायग्राम में रूल लगा लो, H by perpendicular by hypotenuse क्या होता है बच्चों, साइन 60 होता है ना, साइन 60 होता है रूट थ्री बाई टू, तभी तो एच आपका कितना आएगा root three by two into two hundred fifteen, same ही आएगा, ठीक है। इस क्वेश्चन में क्या बोलता है, two man are standing on either side of a 80 metre high cliff. Cliff मतलब पहाड़ी है ये, ये एक क्लिफ है जिसकी हाइट कितनी है बच्चों 80 मीटर है। दो आदमी इसकी आइदर साइड पे खड़े हैं, आइदर साइड का मतलब इसकी दोनों तरफ खड़े हैं, एक इधर एक इधर। इन्होंने अपनी अपनी पोजीशन से क्लिफ के टॉप पे देखा, एंगल बन रहे हैं एलिवेशन के 30 और 60। एक एंगल को दिखा दो आप बच्चों 30 डिग्री, दूसरे को क्या दिखा दो 60 डिग्री।
और आपको निकालनी है find the distance between two two man. ये ए है, ये बी है, ये सी पॉइंट मान लो, ये डी पॉइंट मान लो, आपको बच्चों डिस्टेंस निकालनी है। मैं कहता हूँ इस ट्रायंगल में, इन ट्रायंगल डी सी ए, इधर वाले ट्रायंगल में, ठीक है, ये 80 किसके सामने बोलो, 30 के सामने है। अगर 30 के सामने 80 है तो 60 के सामने कितनी होगी, 80 रूट थ्री होगी ना। बस इस तरीके से बनाना है डायग्राम के अंदर ये सब कुछ। अब इस ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ मैं, इस ट्रायंगल में 60 के सामने 80 है तो ये 30 होगा, तो 30 के सामने कितनी होगी बच्चों बोलो, 80 बाई रूट थ्री होगी ना। अगर 60 के सामने 80 है तो 30 के सामने इसका root one by root three times होगा। तो आपको जो आंसर निकालना है वो क्या निकालना है, 80 root three plus eighty by root three. Eighty ले लो एल कॉमन और रूट थ्री एलसीएम ले लो, थ्री प्लस वन यानी कि three hundred twenty by root three, और रूट थ्री की बच्चों वैल्यू पुट कर दो कितनी, वन पॉइंट सेवन थ्री। ये आंसर आएगा one eighty four point nine seven something, तो one eighty four point eight इसके करीब है बिल्कुल। इस क्वेश्चन में क्या बोलता है, the angle of elevation of an aeroplane from a point on the ground is 45 degree. ये एरोप्लेन वाले क्वेश्चन हम पहले भी कर चुके हैं। ये एरोप्लेन है मान लो यहाँ पे उड़ रहा है और ग्राउंड से हमने एंगल ऑफ एलिवेशन बना रही है ये कितना 45 डिग्री का, ये हो गया। After a flight of 15 second, 15 second की फ्लाइट के बाद एंगल कितना हो गया, चेंज हो गया 30 डिग्री। तो मैंने बताया था फ्लाइट इधर उड़ेगी फिर तभी 30 बन सकता है, ये 45 है तो छोटा करना पड़ेगा ना अपने को एंगल। तो ये, ये वाला एंगल अपने को कितना दे रखा है क्वेश्चन में, 30 डिग्री दे रखा है, ये 30 डिग्री है। If the aeroplane is flying at a constant height of 3000 metre, यानी कि हाइट इसकी चेंज नहीं होगी, ये दोनों हाइट कितनी है 3000 है। Find the speed of the aeroplane. बच्चों स्पीड मैंने पहले क्वेश्चन करवाया ना, ये डिस्टेंस ट्रेवल करने में इसको कितना टाइम लगा है बताओ, 15 सेकंड। अगर हम ये डिस्टेंस निकाल लें तो डिस्टेंस भी निकल गई, टाइम भी निकल गया, तो स्पीड तो निकल जाएगी ना। बस अपना टारगेट क्या है बच्चों, ये डिस्टेंस फाइंड आउट करना जो 15 सेकंड में इसने कवर की है। 15 मत मान लेना इसको गलती से, 15 टाइम लिया है 15 सेकंड का, ठीक है। तो अब आप मेरे को बताओ इस ट्रायंगल की अगर मैं बात करूँ ए बी सी डी और ई की, मैं बात कर रहा हूँ पहले इस बड़ी ट्रायंगल की A B D, in triangle A B D पूरी जो बड़ी ट्रायंगल है इसमें आप मेरे को ये बताओ ये एंगल 30 है, अगर ये एंगल 30 है तो ये कितना हो गया 60। 30 के सामने कितना है बच्चों, 30 के सामने अगर ये है तो 60 के सामने कितना होगा, 60 के सामने, और पूरी बड़ी ट्रायंगल में 60 के सामने का मतलब बी से लेकर डी की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो कितना हो जाएगा बताओ, 3000 रूट थ्री हो जाएगा ना। ये पूरी डिस्टेंस आपकी कितनी आ गई, 3000 रूट थ्री आ गई। बस अब क्वेश्चन खत्म। अब यहाँ पे बताओ इस ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ मैं, इसकी छोटी ट्रायंगल की, In triangle E C D, ये एंगल अगर 45 है तो बच्चों ये भी 45 हो गया, तो दोनों साइड इक्वल होगी। इसके सामने अगर 3000 है तो इसके सामने भी कितनी होगी, 3000 होगी ना। सी डी कितनी होगी आपकी, 3000। तो मैं तो बी सी निकालना चाहता हूँ, ये बी सी, क्योंकि ये और ये तो सेम ही है ना, तो बी सी बोलो कितना होगा, 3000 रूट थ्री में से 3000 क्या कर दो, माइनस थ्री थाउजेंड कॉमन ले लो, रूट थ्री माइनस वन। बच्चों ये अपनी क्या आ गई, डिस्टेंस आ गई इतने मीटर। अब इतनी डिस्टेंस इसने कवर करी है कितने में, 15 सेकंड में। तो अब आप लिखो स्पीड, स्पीड क्या होती है, डिस्टेंस अपॉन टाइम। डिस्टेंस कितनी निकली, 3000 into root three minus one, और टाइम कितना लिया था, 15 सेकंड का, तो ये 200 into root three minus one बच्चों आ गया। रूट थ्री की आप वैल्यू पुट कर दो, one point seven three minus one, तो two hundred into zero point seven three. But ये जो आंसर है ना, ये कौन सा मीटर पर सेकंड आएगा ना, क्योंकि डिस्टेंस आपको मीटर में दे रखी है, टाइम आपको सेकंड में दे रखा है, बट जो ऑप्शन आपको दे रखे है ना वो है बच्चों किलोमीटर पर आवर में। तो बताओ आप मेरे को, मीटर पर सेकंड को किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करना हो तो क्या करेंगे, एटीन बाय फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, और अगर किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में दोबारा चेंज करना हो तो फाइव बाय एटीन से मल्टीप्लाई कर दो, ठीक है। तो ये आपको कन्वर्जन ध्यान रखनी है। अब आप इसको चेंज करना चाहते हो किलोमीटर पर आवर में, तो सेवेंटी थ्री बाई हंड्रेड तो लिखी दो, और इंटू क्या कर दो, एटीन बाई फाइव कर दो, ये टू पे कैंसिल हो जाएगा, और टू से नीचे मल्टीप्लाई कर दो, टू से ऊपर कर दो, है ना, ताकि नीचे मैं टेन बना सकूँ। तो बहुत आसान हो गया अब तो question. Seventy two into seventy three divide by कितना है बच्चों, टेन। तो ये आप सोल्व करोगे लगभग आपका five twenty five point six kilometre per hour answer आ जाएगा, ठीक है, फाइव ट्वेंटी फाइव। तो ये इसके करीब कौन है, फाइव ट्वेंटी सेवन है ना, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू में क्या कहता है, an aeroplane flying horizontally one kilometre above the ground. बिल्कुल सेम क्वेश्चन है, कोई फर्क नहीं है, वही एरोप्लेन वाला क्वेश्चन है, स्पीड निकालनी है, ठीक है। आप ये खुद ट्राई करो, ये अच्छा क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। और इसका मैं डायरेक्ट आपको कॉन्सेप्ट बताऊंगा और फिर हम तीन चार क्वेश्चन सोल्व करेंगे कि इस कॉन्सेप्ट के जरिए उन क्वेश्चंस का आंसर हम जो है ना डायरेक्ट दे देंगे, ठीक है। और एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आ गया मान लो यूं का यूं इसी फॉर्म में, अल्फा बीटा की फॉर्म में, तब भी मैं आपको याद करने का तरीका बता दूंगा, लेकिन वेरिफिकेशन भी आपको आनी चाहिए। इसमें ये कहता है the angle of elevation of a cloud from a point which is h metre above the lake is alpha. मैं आपको डायग्राम बना के दिखाता हूँ, देखो ये मान लो क्या है, एक लेक का सरफेस है बच्चों, ये क्या है, सरफेस ऑफ the lake. अब सरफेस ऑफ the lake से आप क्या समझते हो, जैसे आप ये मान लो आपके घर के सामने एक पॉन्ड बना हुआ है, तालाब बना हुआ है, उसका सरफेस की मैं बात कर रहा हूँ, जहाँ पे आपको जो पानी दिख रहा है ना भरा हुआ, उस, उस लेवल की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है। पानी से जो नीचे का एरिया है वो सरफेस नहीं, सरफेस का मतलब वाटर वाला जो सरफेस होता है, water surface of the lake. और इसके यहाँ पे सारे क्या है बच्चों, नीचे क्या है, पानी है, ये ये डायग्राम आप दिमाग में इमेजिन करो। अब ये क्या कहता है, from a point H metre above a lake, तो यहाँ पे जो है ना एक मान लो ये सरफेस है, इससे कहता है एच मीटर ऊपर, यानी कि यहाँ पे ये हाइट कितनी है बच्चों, एच मीटर। यहाँ पे एक मतलब मान लो आप लेक के सरफेस पे एक लड़का खड़ा है और लड़का अपनी आई से देख रहा है क्लाउड को, तो मतलब ये उसकी आई की पोजीशन है जो सरफेस से कितनी ऊपर है, एच, एच मीटर मतलब ये मान लो आप लड़के की हाइट है, ठीक है, ऐसे इमेजिन कर लो। और यहाँ पे है बच्चों एक क्लाउड, ये है क्लाउड एक, यहाँ से इस बच्चे ने देखा इस क्लाउड के ऊपर एंगल ऑफ एलिवेशन कितना बना बच्चों, अल्फा बना, ये हो गया। And angle of depression of its reflection in the lake, ये जो क्लाउड है ना बच्चों, इसकी लेक के अंदर रिफ्लेक्शन बताओ, ये लेक के अंदर रिफ्लेक्शन तो मतलब यहाँ पे बनेगी ना, उस जो ऊपर वाले क्लाउड की रिफ्लेक्शन की बात कर रहा हूँ मैं, ये इस पानी के अंदर रिफ्लेक्शन बन गई और इसी पॉइंट से जहाँ से अल्फा एंगल बना था आपने इसके बेस पे देखा, रिफ्लेक्शन पे देखा, तो ये एंगल कितना है बच्चों, बीटा है। डायग्राम ध्यान रखना, ठीक है, ये है। तो आपको हाइट ऑफ द क्लाउड बतानी है, prove that height of the cloud is this. अच्छा, हाइट ऑफ द क्लाउड का मतलब ये होता है, यहाँ पे हाइट ऑफ द क्लाउड का मतलब यहाँ पे ये होता है height of the cloud from the surface of the lake, है ना। ये चीज़ें लिखी नहीं होती बट अंडरस्टूड होती है कि ये पूछना चाह रहा है कि क्लाउड की हाइट लेक के सरफेस से कितनी है। लेक का सरफेस अब बोलो कौन सा, ये था ना ये। अच्छा, ये डिस्टेंस एच तो पहले थी, इस, इसको मैं क्या मान लेता हूँ, एक्स मान लेता हूँ। अगर मैं ट्रायंगल के नाम दे रहा हूँ A B C D E और एफ, ये नाम दे दिया। तो आप मेरे को ये बोलो पूरी क्लाउड की हाइट कितनी हो जाएगी, क्या एक्स होगी क्या एच प्लस एक्स होगी? एच प्लस एक्स होगी, है ना, क्योंकि सरफेस तो ये है और ये क्लाउड यहाँ पे है, तो पूरी कितनी होगी, एच प्लस में एक्स। तो यानी आपको एच प्लस एक्स की वैल्यू निकालनी है, कितनी है। इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा ना वो क्या होगा बच्चों, एच प्लस एक्स। एच तो है, एच ही है, एक्स हमने अज्यूम किया, उसको हम निकाल लेंगे। तो देखो दो ट्रायंगल मेरे को दिखाई दे रही है, मैं आपको वेरीफाई करके दिखा देता हूँ, बाद में इसको हम डायरेक्ट एज ए रिजल्ट याद रखेंगे, ठीक है। इस ट्रायंगल में in right triangle A B D tangent का फॉर्मूला लगाओ, परपेंडिकुलर बाय। अच्छा ये डिस्टेंस नहीं दे रखी अपने को, है ना, इसको मैं हेल्प के लिए क्या मान लेता हूँ, वाई मान लेता हूँ, टेंजेंट अल्फा। तो मुझे वाई जो मैंने हेल्प के लिए मानी है, जो मेरे को चाहिए नहीं क्वेश्चन में, उसकी वैल्यू निकाल लिया करो आप, ठीक है। तो यहाँ से वाई कितना आ जाएगा बच्चों आपका, एक्स वाई टेंजेंट अल्फा आ जाएगा ना, ये इक्वेशन आ गई फर्स्ट। अब कौन सी ट्रायंगल है, इन ट्रायंगल। अब देखो जहाँ बीटा बन रहा है, ये पूरी बड़ी ट्रायंगल नीचे वाले की बात कर रहा हूँ मैं, कौन सी, D B F, D B F, जिसमें हम बीटा का यूज कर पाए। तो बोलो परपेंडिकुलर कितना है इसका। अच्छा अब यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज होंगे, ये परपेंडिकुलर ये ये सोच लेते हैं बच्चे कि ये ये डिस्टेंस भी एक्स है, कौन सी, सी से लेके एफ। नहीं बच्चों, ये सरफेस ऑफ the lake है, तो क्लाउड लेक के सरफेस से जितना ऊपर होगा उतना ही सरफेस से नीचे होगा ना। तो ये पूरी हाइट कितनी है, एक्स प्लस एच है, तो बच्चों ये भी कितनी होगी आपकी, एच प्लस एक्स होगी। क्या, सी से लेके एफ की बात कर रहा हूँ मैं, ठीक है ये। लेकिन मैं तो इस ट्रायंगल की बात कर रहा हूँ, इस ट्रायंगल की यहाँ से लेके यहाँ तक ये टोटल डिस्टेंस निकालना चाहता हूँ मैं, बी से लेके एफ। तो बोलो एच ऊपर है, एच प्लस एक्स नीचे है, तो टोटल कितनी होगी, टू एच प्लस एक्स होगी ना, ये ध्यान रखना हमेशा। तो perpendicular divide by base is equal to tangent beta. तो यहाँ से आप वाई निकाल लो, तो वाई कितना आएगा, two h plus x divide by tangent beta. और फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन से वाई की वैल्यू को क्या कर लो, इक्वेट कर लो। तो आप लिखो अब, ये मैंने लेक का डायग्राम यहाँ पे दिखाया हुआ है, from one and two, from one and two, एक से देखो क्या था आपका y, x by tan alpha, ये क्या था बच्चों, एक्स बाई टेन अल्फा, और यहाँ पे क्या है आपका two h plus x, two h plus x by tangent beta. अब आपको यहाँ से पता है क्या निकालना है, सिर्फ एक्स की वैल्यू निकालनी है और फिर उसमें एच को ऐड कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो, x tangent beta equal to two h tan alpha plus में एक्स टेन अल्फा, एक्स वाली टर्म को एक तरफ ले लूँ मैं, एक्स टेंजेंट बीटा और माइनस में x tangent alpha equal to क्या आ गया बच्चों, टू एच टेन अल्फा आ गया। अब आप क्या करोगे, एक्स यहाँ से कॉमन ले लो, टेंजेंट बीटा और टेंजेंट बीटा मैं यहीं से माइनस कर देता हूँ ना, कॉमन ले लिया तो माइनस के टेंजेंट अल्फा और इक्वल टू क्या आ गया आपका, टू एच टेंजेंट अल्फा। या तो आप क्या कर सकते हो, यहीं से आप एक्स निकाल लो। चलो पहले कैलकुलेशन को आसान ही रखते हैं। ये आपका क्या आ गया बच्चों, एक्स आ गया है ना, एक्स की वैल्यू आ गई, बट ये आंसर नहीं है, ध्यान रखना मेरी बात। मैंने बताया था ना हाइट ऑफ the cloud जो है, so height of the cloud calculation से कभी भी मत घबराना, आपको सीधा सीधा तरीका पता है जब इसकी हाइट h plus x होती है, h plus x की वैल्यू तो ये है ही ना, two h tan alpha upon tangent beta minus tangent alpha. LCM ले लो, Tangent beta minus tan alpha बच्चों एलसीएम लोगे। अच्छा ऊपर से एच कॉमन ले लूँ क्या? एच इसमें भी है, इसमें भी है ना, तो यहाँ से वन बच जाएगा और फिर इसकी मल्टीप्लाई करोगे आप tan beta minus tan alpha हो जाएगा और प्लस में एच तो कॉमन ले लिया, टू टेन अल्फा हो गया। अब ऊपर देखो माइनस का टेन अल्फा है प्लस के टू टेन अल्फा है तो टेन अल्फा हो गया ना, तो ये क्या आ गया आपका एच इंटू ऊपर आ गया बच्चों tan beta plus tan alpha और नीचे क्या आ गया आपका tan beta minus tan alpha. ये आपकी जो है हाइट ऑफ द क्लाउड है from the surface of the lake और यही इस क्वेश्चन में आपको प्रूव करने के लिए कहा गया है। अब आप डायग्राम से याद रख लो, ऊपर वाला एंगल क्या होगा अल्फा, नीचे वाला क्या होगा बीटा, और ये पॉइंट की डिस्टेंस हाइट कितनी बच्चों एच है, तो हाइट ऑफ द क्लाउड कितनी होगी एच इंटू, फॉर्मूला याद कर लो, height of the cloud, height of the cloud from the surface कितनी होगी एच इंटू ऊपर tangent beta plus tangent alpha आएगा और नीचे बच्चों tangent beta minus tangent alpha आएगा, ठीक है। अच्छा इसको एक तरीके से और एग्जाम में पूछा जा सकता है, कोट की फॉर्म में पूछा जा सकता है। आप टेंजेंट को कोट में चेंज कर लो, टेंजेंट क्या होता है बोलो, one by cot, tangent one by cot alpha हो जाएगा और नीचे प्लस की जगह बस क्या है माइनस का साइन है। ऊपर एलसीएम लोगे नीचे भी एलसीएम लोगे तो डिनोमिनेटर कैंसिल हो जाएगा, ऊपर क्या बचेगा बच्चों कोट अल्फा प्लस में कोट बीटा और नीचे क्या बचेगा cot alpha minus cot beta, यानी कि कोट में पूछा जाएगा तो पहले अल्फा फिर बीटा, टेन में पूछा जाएगा तो पहले बीटा फिर अल्फा, ठीक है। ये इस तरीके से आप याद रख सकते हो। तो अब मैं आपको ये बताता हूँ क्वेश्चन में कि if in particular, particular case में, क्योंकि पेपर में 99% चांस है कि जो एंगल होंगे ना अल्फा और बीटा वो ऐसे होंगे। अल्फा कितना है मान लो बच्चों 30 डिग्री है और बीटा कितना है मान लो आपका 60 डिग्री है। क्या कह रहा हूँ मैं, अल्फा 30 है, ये एंगल आपको क्वेश्चन में दे दे कि ये 30 है और ये कितना है 60, तो मैं इसको डायरेक्ट आपको सोल्व करने का तरीका बताता हूँ, कुछ भी बिना कुछ याद किए आप उसका आंसर दे दोगे। आप मुझे ये बताओ इस केस में क्लाउड की हाइट कितनी होगी, height of the cloud, formula तो ये होता है ना, इसमें वैल्यू पुट करो, टेंजेंट बीटा, टेंजेंट बीटा का मतलब tan sixty plus tan alpha और नीचे कितना होगा बच्चों root three minus one by root three हो जाएगा बस। ऊपर रूट थ्री एलसीएम लोगे थ्री प्लस वन, नीचे क्या होगा थ्री माइनस वन, तो ये तो कितना हो गया टू एच हो गया ना। तो अब मैं यही आपको बताना चाहता हूँ कि अगर ये एंगल थर्टी और सिक्सटी डिग्री के है तो जो क्लाउड की हाइट होगी ना बच्चों वो इस एच का, जो आपको ये स्टार्टिंग में एच गिवन होती है ना, ये वाली एच जो हाइट गिवन होती है, इसका डबल कर देना। इसका क्या कर देना, सिर्फ डबल कर देना। अब देखो मैं दो तीन क्वेश्चन आपको करवाता हूँ।
ये क्वेश्चन देखो, इसमें angle of elevation of the cloud from a point 60 metre above a lake, तो ये तो एच की वैल्यू होगी ना, इज 30 डिग्री, और डिप्रेशन का एंगल कितना है बच्चों 60। मैंने बताया था ना अगर ये 30 60 है तो हाइट ऑफ द क्लाउड कितनी होगी, ये जो एच है बच्चों क्या कर देना इसका डबल कर देना, यानी कि two into sixty one twenty metre. Exam में तो आप सीधा ऐसे आंसर लिखोगे, ठीक है, फिर भी याद ना आए तो मैंने आपको बेसिक तरीका बता दिया। इस क्वेश्चन में the angle of elevation of a cloud from a point 200 metre above the lake, तो ये एच की वैल्यू है, ये 30 है, ये 60 है, तो बताओ हाइट ऑफ द क्लाउड कितनी हो जाएगी, 200 इंटू टू फोर हंड्रेड हो जाएगी ना, तो ये आपके क्वेश्चन का आंसर हो गया। इस क्वेश्चन में देखो बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, इसमें बोलता है आपसे कि the angle of elevation theta of the top of a lighthouse at a point A on the ground is such that its tangent is five by twelve. तो यानी कि पहले अपने को एंगल ऐसे दिया होता है ना 30 डिग्री 60 डिग्री, अब कहता है एंगल थीटा इस तरह से है कि टेंजेंट ऑफ थीटा वो फाइव बाई ट्वेल्व है, तो कोई बात नहीं, ये लाइट हाउस है और यहाँ से आपने ए पॉइंट से इसके टॉप पे देखा तो बच्चों ये एंगल थीटा बना, और थीटा किस तरह से बना कि टेन थीटा की वैल्यू फाइव बाई ट्वेल्व हो जाए, बस ये है। When he moved 240 metre towards the lighthouse, ये 240 मीटर इसकी तरफ आ गया, बी पॉइंट पे पहुंच गया। अब जो ये एंगल बना ना बच्चों, ये, ये बना बीटा, ये एंगल बन गया बीटा। किस तरह से कि टेंजेंट बीटा क्या हो जाए आपका थ्री बाई फोर हो जाए। तो बताओ लाइट हाउस की हाइट, बताओ बच्चों एच डी रूल लगा दें क्या, एच डी रूल, जैसे ये डायग्राम आपको दिखे ना तो आप एच डी रूल को फॉलो करो हमेशा ही। डी, डी का मतलब ये डिस्टेंस क्या होती थी, एच लाइट हाउस की हाइट, और अंदर क्या होता था पता है, कोट ऑफ दिस एंगल यानी कोट ऑफ थीटा और माइनस कोट ऑफ बीटा, यही होता था, रटना नहीं है, cot of this minus cot of this. अब आप ये बताओ मेरे को कोट थीटा क्या होगा, टेन थीटा अगर आपको दे रखा है तो कोट तो निकाल ही सकते हो ना आप, इसका रेसिप्रोकल ट्वेल्व बाई फाइव। और इसी तरह से टेन बीटा आपको दे रखा है तो कोट बीटा क्या हो जाएगा, फोर बाई थ्री हो जाएगा, माइनस क्या कर दो फोर बाई थ्री, बस इसको कैलकुलेट कर लो। एलसीएम आ गया fifteen, thirty six minus twenty, तो एच कितना आएगा बोलो टू हंड्रेड फोर्टी, ये फिफ्टीन मल्टीप्लाई हो जाएगा और सिक्सटीन डिवाइड हो जाएगा, ये फिफ्टीन पे कट गया, फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन कितना होता है बच्चों two twenty five, two twenty five metre इस क्वेश्चन का आंसर है। आप डायग्राम बनाओ और एच डी रूल लगाओ, आंसर आसानी से आ जाएगा। ऐसे ही सेम क्वेश्चन ये है क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, इसमें भी बिल्कुल सेम वही मैं आपको डायग्राम बना के दिखा रहा हूँ, बस डेटा चेंज हुआ है, बाकी क्वेश्चन का मतलब सेम है।
देखो ये पॉइंट है मान लो ए, ये पॉइंट है बी, ये डिस्टेंस कितनी चला है अब की बार 138 मीटर चला है। ये एंगल कहता था थीटा, अगर ये थीटा है तो टेन थीटा की वैल्यू आपको क्वेश्चन में दे रखी है वन बाय फाइव, आपको पता है कोट की जरूरत पड़ेगी, कोट थीटा साथ साथ में लिख देते हैं फाइव बाय वन। और फिर ये, ये अब की बार लाइट हाउस की जगह क्या है, एक मोन्यूमेंट है, ठीक है। मोन्यूमेंट जैसे ताजमहल है, रेड फोर्ट है, कुतुब मीनार है, इनको मोन्यूमेंट बोलते हैं। और उसका जो है ना ये वाला एंगल जो बना है मान लो बीटा, इसका सीकेंट आपको दे रखा है ये, तो मतलब आपकी बार टेंजेंट नहीं सीकेंट बीटा की वैल्यू दे रखी है आपको, है ना। Secant of the angle of elevation ये कितना हो गया बच्चों, root one ninety three by twelve. लेकिन मुझे तो किसकी वैल्यू निकालनी है, सीकेंट की नहीं कोट की निकालनी है ना। तो बोलो सीकेंट से कोट कैसे निकालते हो, राइट ट्रायंगल बनाते हो ना। सीकेंट क्या होता है बच्चों, हाइपोटेन्यूज अपॉन बेस। तो ये साइड कितनी होगी बोलो, 193 का स्क्वायर ये हो जाएगा और इसका 144, 49 यानी कि 7। तो कोट क्या हो गया, 12 बाई सेवन हो गया ना, बेस बाय परपेंडिकुलर। तो ये निकाल दिया। अब आपको हाइट ऑफ द मोन्यूमेंट निकालनी है, ये हाइट तो लगा दो by H D rule, by H D rule. ये जो डिस्टेंस होती है 138, ये क्या होती है बच्चों, H into cot of theta और minus cot of beta. H into cot theta कितना 5 और कोट बीटा कितना 12 बाई सेवन। तो ये कितना आ गया आपका 35 में से 12 गया 23, 23 बाई सेवन। एच कितना आएगा 138 into seven by twenty three, ये 6 पे कट जाएगा, सेवन सिक्स फोर्टी टू। तो हाइट ऑफ द मॉन्यूमेंट कितनी आ गई आपकी 42 मीटर। आसान सा क्वेश्चन था।